दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Deepak Himanshu और आप देख रहे हैं teaching wallah. दोस्तों KVS का टीचर के लिए इंटरव्यू प्रोसेस कैसा होता है, उसमें क्या प्रिपरेशन करके जानी है और वहां पर क्या-क्या पूछे जाते हैं, चाहे वो पीआरटी हो, टीजीटी हो, पीजीटी हो, उसके लिए आज एक सेशन मैं आपको यहां पर लेकर आया हूं। और दोस्तों ये सेशन सिर्फ मेरे नॉलेज के बिहाफ पे नहीं है, लगभग 10 से 12 सेलेक्टेड कैंडिडेट से मैंने बात किया है और वहां के कैसे एनवायरनमेंट हैं, कैसे किस प्रकार के लोग इंटरव्यू में आते हैं, क्या-क्या होता है, कैसा होता है, उन सब पे डिस्कस करने के बाद लगातार कुछ दिनों से मैं इस पर काम कर रहा था और आज मैं ये आपको वीडियो लेकर आया हूं। मैं कोशिश करूंगा बहुत शॉर्ट में ये वीडियो कंप्लीट हो, लेकिन कोई भी पॉइंट छूटे ना, इसका मैं ध्यान रखूंगा। आज के डिस्कशन में दोस्तों हम लोग, क्योंकि KVS में डेमो टीचिंग का भी पोर्शन होता है तो हम उसको भी रखेंगे। तो हम लोग यहाँ पर जो है प्री प्लानिंग क्या करना है और जो इंटरव्यूअर होते हैं उनके बारे में थोड़ा सा हम चर्चा करेंगे। आपका जो बिहेवियरल प्लान है वो कैसा होना चाहिए, साथ ही साथ जो सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं वो क्या कैसे हो सकते हैं, what not to do यानी कि आपको क्या नहीं करना है वहां पर, और आपका जेस्चर पे हम बात करेंगे समय समय पर, और डेमो टीचिंग पर बात करेंगे, और फाइनली आपको जो इंटरव्यू का क्लोजर है वो कैसे करना है इस पर बात करेंगे, हर पॉइंट पर बात करेंगे। दोस्तों सबसे पहले तो बहुत लोगों के मन में ये मिथ होता है कि इंटरव्यू हमारा कितना देर चलेगा। तो इंटरव्यू डिपेंड करता है उस पर कि इंटरव्यूअर कैसे हैं और आपने अभी तक शुरुआत से ही जवाब कैसा देना शुरू किया है, इन सभी चीजों पे डिपेंड करता है। ऐसा भी नहीं है कि जो जिनका इंटरव्यू कम देर होता है वो सेलेक्ट नहीं होते हैं या जिनका इंटरव्यू ज्यादा देर होता है वो सेलेक्ट होते हैं, ऐसा हमेशा जरूरी नहीं होता है। इसलिए अपने मन में किसी भी प्रकार की ऐसी भावना मत बनाइएगा। और बिल्कुल पूरे इंटरव्यू के दौरान सबसे पहले तो हमें वो कॉन्फिडेंस में रहना है लास्ट तक, क्योंकि होना नहीं होना बात की बात है, लेकिन हमें लास्ट तक उस पॉजिटिविटी, उस ऑप्टिमिस्टी और उस पूरे एक, एक कहते हैं ना कि पूरा एक बहुत ही अच्छे इनर्शिया से, अच्छे वेवलेंथ के साथ वहां पे प्रेजेंट रहना। तो चलिए दोस्तों, जो जो पॉइंट है वो पॉइंट मैं एक एक करके आपको शुरुआत करता हूं, किस किस पॉइंट पर हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले देखिए ड्रेसिंग। दोस्तों ड्रेसिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ड्रेसिंग कहते हैं कि आपका सबसे पहला द्योतक है। सबसे पहले आपको आपके ड्रेसिंग सेंस या आपके ऊपर से नीचे तक आप जैसा दिखते हैं उससे ही पता चलता है। जरूरी नहीं कि आप बहुत सुंदर हैं या नहीं हैं, उससे फर्क नहीं पड़ता है, आप कैसे अपने आप को मेंटेन करते हैं ये इंपॉर्टेंट है। दोस्तों KVS का इंटरव्यू एक फॉर्मल इंटरव्यू होता है, इसलिए आपका जो अपना कपड़ा है, अपना जो ड्रेसिंग है वो बहुत फॉर्मल रखना है। अगर लड़के हैं आप तो एक प्लेन डिसेंट शर्ट और आप फुल पैंट पहन सकते हैं, एक नॉर्मल शूज पहन सकते हैं, फॉर्मल शूज पहन सकते हैं। अच्छा, बहुत लोग शर्ट में भी, प्लेन शर्ट में भी या फुल शर्ट में भी बहुत तरह की चीजें होती है, बहुत चमक धमक वाली होती है, तो उतना मतलब उसमें नहीं जाना है। आपको पूरा एकदम डिसेंट, मतलब आप सिंपल समझिए कि आपको देखने के बाद ऐसा लगे कि आपका कपड़ा आपका ध्यान नहीं भटका रहा है। लड़कियों में भी या तो आप सलवार सूट पहन सकते हैं या तो आप साड़ी पहन सकते हैं, वो भी डिसेंट ना। हर चीज आजकल हर तरह का आने लगा है, लेकिन आपको वो डिसेंट पहनना है, मतलब आपसे बात करते समय लोगों का ध्यान आपके कपड़े पर ना जाए और ज्यादा मेकअप इधर उधर आप हल्का मेकअप कर सकते हैं, लेकिन सामान्य आप दिखें, ज्यादा झुमका उमका इधर उधर ये सब नहीं रखना है। तो आपका जो ड्रेसिंग है वो फर्स्ट लुक है, जैसे ही आप जाते हैं वहां पर तो आपका सबसे पहले उसी से पता चलता है। तो वो आपको बहुत ही ऐसा रखना है जो दिखने में ही पोलाइट हो और बहुत ही सीधा सिंपल हो। उसके बाद एंट्री की बात करते हैं। जब आप इंटरव्यूअर वहां पे सामने मान लीजिए बैठे हुए हैं और आप उस रूम में एंट्री करते हैं, पहले तो आप बाहर वेट कर रहे होते हैं, जब आप एंट्री करते हैं वो बहुत मैटर करता है। दोस्तों आप जब दरवाजा खोलते हैं, मैंने KVS का interview तो कभी नहीं लिया है, लेकिन मुझे अलग-अलग फील्ड में बहुत सारे इंटरव्यूज लेने के सौभाग्य प्राप्त हुए हैं दोस्तों। लगभग 200 से 250 interview मैंने लिया है अलग-अलग सेक्टर्स में जहां पे मैंने काम किया है। तो सबसे पहली बात जो होती है, जब आप एंट्री करते हैं ना, जब आप दरवाजा खोलते हैं, इसी से आपके एटीट्यूड और आपके नेचर का पता चलता है, आपके पोलाइटनेस का पता चलता है। तो प्लीज आप जब भी जाएं interview के अंतर्गत तो आप दरवाजा बहुत पोलाइटली खोलें, और जैसे ही आप हल्का सा दरवाजा खोलते हैं उसके बाद परमिशन लें, may I come in sir, may I come in ma'am. अगर वहां पर तीन चार लोग बैठे हैं तो सबकी तरफ देख के may I come in sir, तो वो खुद बोलेंगे, वो एक सेकंड में हो जाता है, लेकिन वो जेस्चर आपका दिखाता है। तो ये नहीं कि गए पूरा ऐसे करके तुम खोल दिया पूरा, नहीं, आराम से जा रहे हैं और उसको पोलाइटनेस के साथ खोलें। और उसके बाद जो है आप जब अंदर चले गए, जैसे दरवाजा खोला अंदर गए, तो आप दरवाजा क्लोज कर देंगे, नहीं कैसे खुला छोड़ के ऐसे घुस गए, दरवाजा ऐसे क्लोज कर देंगे और फिर हम जाएंगे वहां पे। अब वहां पर जाने के बाद अभी वो एक ही सेकंड दो सेकंड का दरमियान होता है, जाके ऐसा नहीं कि जाए या कुर्सी पे बैठ गए, जा रहे हैं और जाने के साथ वहां पर जो है ऐसे वो बोल देते हैं, कई बार आपको नाम लेके भी बुला लेते हैं, hey Deepak please come have a seat, या आइए बैठिए। अगर नहीं भी नहीं बोल रहे हैं तो आपको वेट करना है, कई बार वो ये सब में चेक भी हो सकता है, तो आपको वेट करना है। गए अपना फाइल मान लीजिए है आपके हाथ में, मान लीजिए कि मेरे हाथ में ये वाला फाइल मैं ले लेता हूँ, ये मान लीजिए मेरा फाइल है, तो मैं फाइल है तो मैं इसे हाथ में रखा हुआ हूँ, ठीक है, और मैं जाके वहां पे कुर्सी के बगल में वहां जाके खड़ा हूँ, प्लीज बैठिए बोलेंगे, thank you sir बोल के बैठ गए। अगर वो पहले ही आने के साथ अपने ही बोल दिए बैठ जाइए तो बैठ जाना। और बैठना भी जो है वो ऐसा नहीं क्या कि कुर्सी पे बैठे पूरा एकदम ऐसे करके बैठ गए, ये सब बात आप लोग जानते हैं, बस एकदम रिकॉल करना। और ऐसा भी नहीं कि कुर्सी के कॉर्नर पे जाके ऐसे करके डर के ऐसे ऐसे करके बैठे हुए, नहीं, एक डिसेंट तरीके से बैठना है, रीढ़ की हड्डी सीधा करके, कॉन्फिडेंस भी दिखना चाहिए लेकिन अननेसेसरी एटीट्यूड नहीं दिखना चाहिए। एक और चीज है कि फाइल को लेके, है ना, कि फाइल आपको कैसे प्रिपेयर करना है। तो फाइल जो आपका होना चाहिए उसमें आप दो चार डॉक्यूमेंट ज्यादा ही ले लीजिए, कम ले लीजिए। एक कैंडिडेट ने मुझे बताया कि सर उस समय पर डॉक्यूमेंट की वजह से मुझे थोड़ा डिले हो गया या बोल दिया गया कि ठीक है interview तो हो गया बाद में, ये प्रोसेस लंबा हो जाता है। ऐसा नहीं कि रिजेक्शन हो जाता है, प्रोसेस लंबा हो जाता है। तो दो चार प्रमाण पत्र ज्यादा ही रख लीजिए कि कम मत रखिए, है ना। तो ओरिजिनल भी रख लीजिए, जीरोक्स भी रख लीजिए, ओरिजिनल रखना जरूरी है। तो डॉक्यूमेंट सब कुछ रखना है। और उसके साथ साथ आपका वहां पर जो है बायोडाटा आप एक लेकर जाएंगे जिसको रिज्यूमे बोलते हैं।
उसको समझना जरूरी है। लोग कई बार साइबर कैफे से इधर उधर से अपना रिज्यूमे या बायोडाटा बनवा लेते हैं, लेकिन उनको अपने रिज्यूमे के बारे में पता नहीं होता है। उसको आपको समझना जरूरी है कि आपने उसमें क्या लिखा है, है ना। वो अगर आप नहीं जानते हैं तो फिर बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो उसको आप समझिए उसमें क्या लिखा है। और उसके साथ साथ कई बार क्या होता है कि रिज्यूमे में एक कैंडिडेट को ऐसा किया था, रिज्यूमे में ही किसी वर्ड से पूछ लिया गया। कई बार ना I want an ample opportunity in this this this, कहीं से कॉपी पेस्ट मार दिया ऑब्जेक्टिव्स में इधर उधर, तो उसी में से कोई वर्ड पूछ लेते हैं। तो आपको पता होना चाहिए आपके रिज्यूमे में क्या लिखा है, है ना। और कई बार वो ऐसा पूछते भी हैं कि कुछ ऐसा अपने बारे में बताइए जो आपके रिज्यूमे में नहीं है, या कई बार वो रिज्यूमे से ही क्वेश्चन शुरुआत कर देते हैं। तो वो सब चीज आपको पता होना चाहिए कि आपने क्या लिखा है और उसका क्या मीनिंग है, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, ये सब चीजें, है ना। और दोस्तों कई बार आपका जो फाइल है वो फाइल रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो है वो भी आपको, मतलब हर चीज से रिलेटेड आपको होना चाहिए, वो भी पूछ सकते हैं कि आपने कहां क्या रखा है। और एक और चीज है कि जो आप फाइल बनाते हैं ना, फाइल आप बनाया है, आप फाइल लेके गए हैं, अगर मान लीजिए उन्होंने पूछा ही नहीं फाइल कि फाइल दीजिए, तो फाइल आपको अपने हाथ में रखना है, कुर्सी पे बैठे अपने हाथ में रखा है, ये नहीं कि गए जाके टेबल पर रख दी, नहीं। अगर वो बोल रहे हैं कि प्लीज गिव अ फाइल, बोल देते हैं, अगर बोले तो ऐसे करके दोनों हाथ से देना है, ये नहीं कैसे ले लीजिए, दोनों हाथ से ऐसे करके फाइल देना है, नहीं तो हम फाइल लेके अपना बैठे हुए हैं, जब उन्होंने मांगा तो yes sir please sure sir ऐसे करके देना है। तो ये हो गया आपको। अब यहां पर जो इंटरव्यूअर होंगे, सामान्यतया देखिए जितने भी लोगों से मैंने बात की, किसी ने बोला तीन थे, किसी ने बोला चार थे, है ना। बहुत लोगों ने यहां तक भी बोला कि सर मतलब कई बार पांच लोग भी हो जाते हैं, तो लेकिन तीन मैंडेटरी हैं, चार तक हो सकते हैं। तो क्या क्या बेसिकली उनमें रोल होता है, तो ऐसे नहीं कि एक ही तरह के लोगों को बना दिया जाता है इंटरव्यू। एक लोग उसमें होते हैं जो एक्चुअल आपके सब्जेक्ट से जुड़े होते हैं, ठीक है। अगर पीआरटी है तो पीआरटी लेवल के, या अगर मान लीजिए आप टीजीटी हैं तो आपके सब्जेक्ट से जुड़े हुए, अगर आप टीजीटी इंग्लिश हैं तो, या टीजीटी हिंदी हैं या जो भी हैं उससे जुड़े हुए, या पीजीटी हिंदी इंग्लिश जो भी है तो उससे जुड़े हुए एक सब्जेक्ट एक्सपर्ट रहेंगे। दूसरे रहेंगे एक साइकोलॉजिस्ट। साइकोलॉजिस्ट क्या करते हैं, वो आपको पढ़ते हैं, मतलब कि आप जब इंटरव्यू दे रहे होते हैं तो वो देखेंगे कि आपका जेस्चर क्या है, आपका कॉन्फिडेंस क्या है, आप क्या सोच रहे हैं, क्या बोल रहे हैं। कई बार आपको बोल देंगे कि आप जो बोल रहे हैं और जो आपका चेहरा बोल रहा है वो दोनों अलग-अलग है, मतलब वो साइकोलॉजिस्ट होते हैं जो आपको पढ़ते रहते हैं वो, ठीक है। वो भी आपसे कुछ जनरल क्वेश्चन पूछ देंगे, लेकिन वो मेनली आपके हाव भाव पढ़ते हैं कि एक टीचर के गुण, टीचर का तौर तरीका या टीचर की समझ इसके अंदर है कि नहीं। तीसरा होता है जो आपका आपसे टीचिंग मेथड्स के क्वेश्चंस करते हैं। तो उसमें क्या होगा कई बार कि आपका जो टीचिंग मेथड्स का क्वेश्चन होगा वो इंटरव्यू में से ही निकलेगा। अगर आपको मान लीजिए सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट कोई क्वेश्चन पूछ रहा है, अगर आप टीजीटी इंग्लिश से, आपके इंग्लिश के मान लीजिए ग्रामर के बारे में उसने कुछ पूछ दिया, तो अब वही से आपको बोल देगा कि अच्छा ठीक है, ये ग्रामर को आप कैसे बच्चों को पढ़ाते हैं, या ग्रामर को पढ़ाने में क्या कठिनाई हो सकती है, या टीचर के पास क्या चैलेंज है, या आज आपने आज तक आपने क्या देखा अपने टीचर्स में ऐसे कुछ चैलेंजेस, समझ रहे हैं। तो उसी से रिलेटेड जो टीचिंग मेथड्स होगा, जो पेडागोजी बेस्ड होगा, वो वो लोग पूछेंगे, तीसरे लोग। और एक चौथे लोग होंगे जो आपको जो फ़ाइल वगैरह देखते हैं, ठीक है, उनका बस वो लास्ट में बैठे रहेंगे, उनका काम रहेगा सारा फ़ाइल वाइल देखना, सब ठीक है कि नहीं, उसमें कुछ डाउट होगा तो वो पूछेंगे। कई बार तीन ही लोग होते हैं तो इसी में से कोई एक होता है जो फ़ाइल देख लेते हैं, टीचिंग मेथड रिलेटेड लोग ही या साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं वो देख लेते हैं, लेकिन चार लोग भी हो सकते हैं। तो ये तीन या चार लोगों का रहता है। तो ये सब चीज अभी तक आपको प्रिपेयर करके जाना है। इसके बाद अगर हम देखते हैं, अब जब आंसर दे रहे हैं हम लोग, तो मान लीजिए कि चार लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, एक दो तीन चार। अब इन्होंने मेरे से क्वेश्चन पूछा तो ऑब्वियसली मैं तो उनको ही उत्तर दूँगा, लेकिन जब आप एक ग्रुप में होते हैं तो आप जब सबसे बात करते हैं तो मेनली मैं उनको ही उत्तर दे रहा हूँ, लेकिन मेरी नजर चारों बगल होनी चाहिए। मान लीजिए कुछ पूछा कि ये इसमें क्या डिफरेंस है, तो सर जहाँ तक मेरी समझ है इसके अंतर्गत में ये है कि ऐसा ऐसा ऐसा, मतलब उत्तर मैं उनको ही दे रहा हूँ, लेकिन मैं देख रहा हूँ सबके तरफ, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है कि keep file with you if not asked, जो मैंने अभी आपको बता दिया, अगर आपसे नहीं पूछा गया है तो आप अपना फाइल जो है वो अपने साथ ही रखेंगे, जब मांगा जाएगा तब देंगे। अब आता है आपको tell me about yourself, और इसी के अंतर्गत जो सबसे मेन क्वेश्चन है वो मैं आपसे करता हूं कि लैंग्वेज हमें हिंदी में बात करना है कि इंग्लिश में बात करना है। काफी सारे बच्चों का ये क्वेरीज होता है हमें किस लैंग्वेज में बात करना है। तो मेरे दोस्तों आपको मैं आपको क्लियर बता देता हूं, अगर आपका टीजीटी और पीजीटी इंग्लिश, ये मैं बहुत लोगों से बात करने के बाद बता रहा हूं क्योंकि बहुत ऐसे लोगों का सिलेक्शन हुआ है जिन्होंने इंग्लिश में नहीं इंटरव्यू हिंदी में दिया था। तो आपका टीजीटी इंग्लिश या पीजीटी इंग्लिश अगर है तब तो आपसे वो उम्मीद करेंगे कि आप अच्छा इंग्लिश बोलते हो, लेकिन अगर आपका कोई दूसरा सब्जेक्ट है इसके अलावा तो वो आपसे ऐसा नहीं कि सिर्फ इंग्लिश की वजह से वो आपको छांट देंगे, लेकिन इतना तो उम्मीद वो रखेंगे कि आपको बेसिक इंग्लिश आती हो। आप समझ रहे हैं, एकदम फ्लुएंट इंग्लिश है sir my name is this या या या, इतना वो आपसे उम्मीद नहीं करेंगे कि आप पूरा एकदम हर चीज बात, लेकिन इतना जरूर उम्मीद करेंगे कि आप बेसिक जानते हो। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, आप अपने किसी स्टूडेंट को, बच्चे को, अपने परिवार के बच्चे को अगर केवी में पढ़ने भेजते हैं, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट के टीचर हो, आप तो इतना उम्मीद करेंगे ना कि मेरे बच्चे के जो टीचर हैं वो जो वर्ड्स है, जैसे साइंस पढ़ा रहे हैं तो या एसएसटी पढ़ा रहे हैं तो वो वर्ड्स जो है या उस चीज को जो एक्सप्लेन करता है, करते हैं हम लोग, तो उस वर्ड्स के कारण हमें मतलब हमारे बच्चे को समझने में प्रॉब्लम ना हो, टीचर को इतना जरूर आता हो जिससे कि वो चीजों को एक्सप्लेन कर दे, समझा दे, तो उतना बेसिक वो लोग जरूर चाहते हैं, ठीक है। और अगर मान लीजिए कि आप इंटरव्यू देने गए, वहाँ पर वो जाने के साथ इंग्लिश में बात करना शुरू कर दी और आपको लग रहा है कि वो पूरा पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम इंग्लिश में ही हर चीज बात करें और आप उतने एक्सपर्ट नहीं हैं, तो थोड़ा बहुत तो आपको आना ही चाहिए। मैं बार बार बोल रहा हूं, उसकी आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा, लेकिन अगर पूरा एकदम फ्लुएंट चलने लगा तो आप बहुत पोलाइटली बोल सकते हैं, sir can we proceed the discussion in Hindi. एक चीज मैं आपको बताऊँ, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका एटीट्यूड, आपका भाव, आपका जेस्चर। नॉलेज आपको थोड़ा कम है या आप उस समय पर एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं, जो अलग बात है, लेकिन आपका जेस्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आप जब भी बोल रहे हैं कोई बात को तो आप बोल सकते हैं। देखिए सच्चाई बोलने के बाद कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सच्चाई ऐसे भी नहीं होनी चाहिए कि इसको कुछ नहीं आता है, हमें वो बोलना है। लेकिन sir can we proceed the discussion in Hindi, इतना तो इंग्लिश बोल ही सकते हैं, तो उसके बाद हम लोग प्रोसीड कर लेंगे। So I am much comfortable in Hindi. अब मतलब ऐसा नहीं कि मैं बोल रहा हूं कि मैं इंग्लिश नहीं आता है, मैं ज्यादा कंफर्टेबल हिंदी में हूं, ऐसा बोलना। देखिए वही 20-25 मिनट में आपको वो पढ़ेंगे और उसी 20-25 मिनट में हर चीज हो जाएगा आपके। तो उस 20-25 मिनट में आप जो उनको दिखाएंगे वो वही देखेंगे। हालांकि वो लोग साइकोलॉजिस्ट हैं, आप जैसे हजारों लोगों का इंटरव्यू लिए हैं, लेकिन जो आप दिखाएंगे वही वो समझ पाएंगे, ध्यान रखिएगा। और you can't cheat them, कभी भी उनके साथ आप ब्लफ मत करिए कि आप मतलब फेंके जा रहे हैं, आपको लग रहा है कि आप उनको कुछ और बोल रहे हैं, आप वो मतलब पता नहीं चलने दे रहे हैं उनको, ऐसा नहीं, उनको सब पता चलता है। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि बहुत डिसेंटली बिहेव करिए। उनको पता है कि आपके अंदर कहाँ कमी है, क्या है, नहीं है, वो पता चल रहा है धीरे धीरे, तो आप ब्लफ मत करिए। ये बहुत बड़ी, क्योंकि ऐसे में वो कभी सिलेक्ट नहीं करते हैं। मतलब दो लाइन आप कम जवाब देते हैं, दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन नहीं जवाब देते हैं, सिलेक्शन हो गया है बच्चों का। लेकिन अगर कोई ब्लफ कर रहा है तो सिलेक्शन नहीं होगा। उसके बाद देखिए कि स्पीक रिलेवेंट सेंटेंस ओनली। अब जैसे मैं आपको बताता हूं, अगर बोला tell me about yourself, तो मैंने बोलना शुरू किया। बहुत से लोग क्या है, अपने दादा दादी पापा मम्मी ये वो मेरे परिवार में ये भाई बहन सब बोलने लगते हैं। अब आप सोचिए कि आप किसी भी इंसान से जब बात करते हैं तो क्या उम्मीद रखते हैं कि जो रिलेवेंट बात है वही वो मेरे से करे या वही बताए। आप किसी से बात करते हैं, कोई अपने बारे में अपने जॉब के बारे में बोलने लगता है, कुछ और बोलने लगता है, तो आपको इंटरेस्ट नहीं आता है। तो वही बात यहां भी है, वो एक KVS में आपको टीचर बनाना चाहते हैं, तो आपको वहां पर वही बात बोलना है जो वो सुनना चाहते हैं या जो उनके लिए जरूरी है। अब मान लीजिए कि मेरे पेरेंट्स टीचर हैं, रिटायर्ड टीचर हैं, और मेरे पिताजी प्रेसिडेंट अवार्डेड टीचर हैं, तो मैं ये बात बोलता हूं कहीं पर भी बात होती है तो क्यों? क्योंकि मैं एक टीचर हूं और मेरे प्रोफाइल पर वो इंपैक्ट करता है। लोग जानते हैं कि भाई इनकी हेरिडिटी ऐसी, इनका परिवार ऐसा है, तो इनके गुण इनके अंतर्गत आए होंगे, तो मैं बहुत प्राउडली बोलता हूं और इसलिए मैं वो बात ऐड करता हूं। इसलिए आप लोग सिर्फ वही बात ऐड, मान लीजिए आपके दादाजी रिटायर्ड टीचर हैं या कुछ ऐसे फैमिली में कोई है, तो आप उनके बारे में स्पेशली बोल सकते हैं। बाकी अपना शॉर्ट में आप एकेडमिक के बारे में बताइए, वो भी उनके पास है बायोडेटा में लिखा हुआ है, तो आप शॉर्ट में बताइए कि सर मैंने जो एग्जैक्ट जरूरी है कि सर मैंने यहां से अपनी जो है बेसिक एजुकेशन जो है कंप्लीट की है, ग्रेजुएशन किया है, ट्रेनिंग की है, और सर मैं मतलब अभी आपके सामने टीचिंग के लिए मतलब मैं एक बेहतर टीचर बनना चाहता हूँ, इस तरह से। और अपना कुछ अगर एक्सपीरियंस है तो सर मैंने पढ़ाया है बच्चों को या मैंने एनजीओ में पढ़ाया है, कुछ चीज ऐसे भी आप दे सकते हैं, लेकिन उसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए जो भी आप बोल रहे हैं। तो बहुत शॉर्ट में अपने इंट्रोडक्शन को आपको और कंप्लीट करना है, और वो वही बीच में बोल देंगे कि अच्छा ठीक है आगे चलते हैं, या आप अपने आप को कंप्लीट करेंगे। तो इंट्रोडक्शन सबका अपने अपने हिसाब से होगा। अगर आप फैमिली बैकग्राउंड या एजुकेशन में कुछ बड़ा अचीवमेंट है, किसी ने ओलंपियाड जीता है, तो उस इंपॉर्टेंट चीज को बताएंगे।
और उसके साथ साथ इंट्रोडक्शन में एक या दो लाइन वो जरूर जोड़ेंगे जिससे कि आप प्रतीत हो कि आप अच्छा टीचर बन सकते हैं। जैसे आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटी आप मैनेज करते हैं, आपके अंदर पेशेंस है, ऐसा कुछ कुछ आप जरूर बोलिए। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपका आता है स्ट्रेंथ एंड वीकनेस। एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है कि स्ट्रेंथ एंड वीकनेस अपना बताइए। दोस्तों आपका स्ट्रेंथ तो सब बता देता है कि मैं ये इसमें अच्छा हूं, वो अच्छा हूं। वीकनेस में हम गड़बड़ा जाते हैं। वीकनेस में कई बार बोल देते हैं कि सर मैं जब इंटरव्यू देने जाता हूं या जाती हूं तो मुझे डर लगने लगता है, सर मैं जब बहुत लोगों के सामने, क्योंकि उस टाइम पर आप सिचुएशन है ना आपका, तो आप उसको मिलाने के लिए ये बोल देते हैं कई बार कि सर मुझे ना एकदम से ही हो जाता। आप ये सोच लीजिए कि ये बोल दिए तो आपका वहां पे खेला खत्म है। ये हर लोगों को जान आता, उनको भी, वो भी जब इंटरव्यू देने जाते होंगे शुरुआती दौर में तो उनको भी होता होगा, लेकिन ये बात आपको बोलना नहीं है अपने वीकनेस में, अपने मुंह से। आपको क्या बोल सकते हैं वीकनेस में? वीकनेस में बोल सकते हैं कि सर जब हम आ, बहुत मेहनत, आ, मतलब बहुत काम रहता है हमें, तो कई बार हम अपने हेल्थ का ख्याल नहीं रख पाते हैं। तो ऑफिस से जाने के मतलब काम करते करते या पढ़ते पढ़ते कई बार लेट नाइट हो जाती है, कई बार खाना खाना भूल जाते हैं, तो कई बार हेल्थ पर असर पड़ जाता है। ये बहुत बड़ा वीकनेस है मेरा। या कई बार मैं लोगों के फैमिली फंक्शंस रिसीव नहीं कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, लोगों के फ़ोन नहीं उठा पाता हूँ। तो आप सोचिए एक बार, जो सामने वाला बैठा है उसको अच्छा लगेगा ना, है आपका वीकनेस, तो उसको लगेगा चलो ठीक है सोया नहीं कल तो सो जाएगा, लेकिन है इसके अंदर मतलब वो क्वालिटी है, जज्बा है। तो अपने स्ट्रेंथ को वीकनेस बना के हम बता रहे हैं। उसके बाद आपको सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। जो आप सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट का तो आपका एक लिमिटेड जो भी आपका सब्जेक्ट है उससे जुड़े हुए आप जो भी टॉपिक है उस टॉपिक से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि जरूरी नहीं कि आप सब्जेक्ट में बहुत बड़े ज्ञाता है, साइंटिस्ट है, एकदम आपका रॉकेट साइंस ज्ञान है, वो जरूरी नहीं है। आप हैं ठीक है, आपने इतना बीएड किया है, आपने सीटेट दिया है या जो भी आपने किया है, डीएलएड किया है, और उसके बाद आपने उसके बाद KVS का रिटन क्वालिफाई किया है, इस जगह तक आप आए हैं तो उनको पता है कि इतना तो नॉलेज है आपको। यहां पर वो मेनली प्रेजेंटेशन देखते हैं। दोस्तों हम लोग भी जब इंटरव्यू लेते हैं ना तो शुरुआती किसी क्वेश्चन पूछा ना तो शुरुआती शुरुआती 10-15 सेकंड में पता चल जाता है कि आप किस डेप्थ से आंसर दे रहे हैं। तो 2-3 मिनट भी अगर आप बोलते हैं तो एक राउंड फिगर बस लेते हैं, समझ रहे हैं। तो इसलिए आपको अपने सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन पर जितना ही पता है, तो ये नहीं मानना है कि हमको सब नहीं आता है या कम आता है, आपको उस चीज पर जितना कॉन्फिडेंस के साथ आप बोल सके उतने ही बात को, है ना। लोग कहते नहीं कि एक आदमी करोड़ों कमाता है, एक बीस हजार कमाता है, लेकिन बीस हजार वाला आदमी भी अपना बहुत ब्यूटीफुली परिवार को हैंडल कर लेता है। ठीक वही बात यहां पर, आपके पास बीस परसेंट ही नॉलेज है तो उसको आप ब्यूटीफुली हैंडल करिए कि उसी बीस परसेंट नॉलेज को कैसे आप अच्छे से दिखा सके। तो ये यहां पर आपको ध्यान रखना है। और चेन और लिंक्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मतलब कि ऐसा वो उनका बहुत प्लान नहीं है कि इनसे ये दस क्वेश्चन पूछेंगे। आपका रिज्यूमे में जो लिखा है या आपसे जो बात हो रही है उसी से अगला क्वेश्चन। जैसे आपने बोला कि सर आ, मेरा इसमें इंटरेस्ट है, अब उससे क्वेश्चन वो आगे पूछ देंगे। या आप कोई टॉपिक जैसे चैप्टर के कोई क्वेश्चन पूछेंगे तो वहां से वो पूछ देंगे कि अच्छा ठीक है ये ऐसा है तो फिर ये क्या है, ये है तो फिर ये क्यों नहीं, ऐसा कुछ।
और जो टीचिंग मेथड वाले जो टीचर हैं, इंटरव्यूअर हैं, वो उसी में से निकाल देंगे कि अच्छा ठीक है, अगर आपको ऐसा लगता है तो फिर यहाँ पे क्या क्या चैलेंजेज है एक टीचर के लिए, कुछ इस तरह से। तो वो चेन और लिंक्ड क्वेश्चंस होता है, इसलिए ध्यान रखिएगा कि आप किसी भी उस एरिया में ना घुसिएगा बोलते बोलते जो आपका वीक पॉइंट हो, तो अगर उसमें से फिर से cross question cross question cross question होते गया तो हो सकता है कि आप फंस सकते हैं, तो वो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि कहता है कि रिलेटेड टू रियल लाइफ, जो टीचिंग मेथड्स वाले टीचर होते हैं, जो मैं अभी आपको बताऊं, वो पूछते हैं, वो हर चीज को रिलेट कर देंगे। आपका जो सब्जेक्ट वाले टीचर है वो आपके सब्जेक्ट के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, उसी में से आपको बोल देंगे कि ठीक है आज के जमाने में आपको क्या लगता है, कैसा लगता है, उससे जोड़ के, उसी टॉपिक से जोड़ के। मान लीजिए आपको एसएसटी है आपका, तो एसएसटी के अगर आपने कुछ बोला तो, या पुराने हिस्ट्री के बारे में कुछ बताया तो आप वहीं से पूछ देंगे कि आपको क्या लगता है वो कैसा रहा। जैसे कई बार पूछ देते हैं कि जो पर्दा प्रथा था वो कैसा था, वो ठीक है कि नहीं है, आज नहीं है, क्या है। तो आपको बहुत न्यूट्रली आंसर करना है, किसी चीज पर हार्ड आंसर नहीं करना, ये ध्यान दीजिएगा। नहीं वो बिल्कुल खराब था, नहीं ये बिल्कुल ठीक है, नहीं, तो वो उस समय के हिसाब से ठीक था, उस समय के लिए था, कुछ चीजें उसमें भी रूढ़िवादिताएं थी, लेकिन आज के हिसाब से आज की चीजें ठीक है। आप समझ रहे हैं, कभी भी बहुत हार्ड आंसर नहीं देना है। बहुत हार्ड आंसर कभी भी अच्छा नहीं माना जाता है, पोलाइट नहीं माना जाता है। किसी भी चीज पर आपको एकदम एक कॉर्नर पे नहीं जाना है इंटरव्यूअर के सामने। ऐसा कोई निगेटिव बात है या बाइस्ड बात है तो उसमें तो बोलेंगे कि नहीं ये गलत है, लेकिन अगर कुछ चीजें हैं जिस पर चैलेंजेस है दोनों साइड में, तो अपना दिल का गुबार नहीं निकाल देना है कि लड़का है तो लड़का के पक्ष में बोल रहे हैं, लड़की है तो लड़की के पक्ष में बोल रहे हैं, नहीं, एकदम न्यूट्रल बात करनी, real related to real life पे थोड़ा ज्यादा ध्यान रखना। बहुत सारे आपको on the spot questions create होते हैं, एकदम से वहां पर वो देख लेंगे, ओके चलिए ये जो आप देख रहे हैं, मान लीजिए टेबल पे ग्लास रखा हुआ है, तो ये ग्लास से आपको कुछ पूछ दिया। मान लीजिए आप ईवीएस के क्वेश्चंस हैं या कुछ और क्वेश्चंस हैं, उसी से पूछ दिया, साइंस के क्वेश्चंस हैं तो उसी से पूछ दिया कि मान लीजिए ये पानी है, ये क्यों ऐसा है, इसमें ये डुबा दिए। बहुत ऑन द स्पॉट क्वेश्चंस होते हैं। कई बार बहुत सारी चीजों में ये आपको डेमो टीचिंग में भी होंगे, बहुत सारे ऑन द स्पॉट क्वेश्चंस होंगे, तो आपको भी ऑन द स्पॉट से जानकारी लेना है और ऑन द स्पॉट से जवाब देना है, ये ध्यान रखना है। कभी भी हमको नहीं बोलना है कि I don't know. अब बोलेगा सर ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हो सकते हैं जो I don't know, तो I don't know word नहीं बोलना है, हमें बोलना है कि I am not able to recollect at this moment sir. Sir मैं इस समय पर इस चीज को रिकलेक्ट नहीं कर पा रहा हूं, नहीं कर पा रही हूं। मतलब हमें, मैं ये नहीं बोल रहा हूं मैं नहीं जानता हूं सर, इस मोमेंट पर मैं याद नहीं कर पा रहा हूं, नहीं कर पा रहा। इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। पता नहीं है, नहीं, बहुत लोग क्या करते हैं ना उस समय पर उनको लगता है कि थोड़ा से सर याद नहीं है, सर सर भूल गए, सर सर एकदम से ना नहीं हो पा रहा है सर। ऐसा कभी कुछ नहीं बोलना है, अपने आप में स्मार्ट रहना है और बात करते समय बहुत स्मार्ट रहना है, क्योंकि वो आपको रिक्रूट करने के लिए आए हैं, आप पर मर्सी दिखाने के लिए नहीं आए हैं, आपको रिक्रूट करने के लिए आए हैं। उनको लेना है लेकिन अच्छे टीचर को लेना है। वो आपसे भावात्मक प्रेरित होकर आपको नहीं ले लेंगे, सर कल बड़ा परेशानी हो गया, सर रात में ये था, सर भींग गए, सर रास्ते में ये, कुछ नहीं, ये सब बात करना।
हमें एकदम बोलना है कि सर इस मोमेंट पर मैं रिकलेक्ट नहीं कर पा रहा या नहीं कर पा रहा। They are good people, वही मैं बोल रहा हूँ, वो बहुत अच्छे लोग हैं वो सब। आपको पता है, एक कैंडिडेट ने मुझे बताया कि जब सर इंटरव्यू हो रहा था, मतलब शुरुआत में ये मुझे आके मतलब बोला, हे कमल प्लीज कम इन, आइए कैसे हैं आप, मतलब आपने तो यहाँ, उनके बारे में बता रहा है कि आपने तो यहाँ से ग्रेजुएशन किया है, अरे आप वहां थे उस कॉलेज के बारे में कुछ बताइए, क्योंकि कई बार आपके रिज्यूमे से क्वेश्चन आपके कॉलेज से पूछ दिया, आपके जगह से पूछ दिया, आपके डिग्री से पूछ दिया, तो वो बहुत अच्छे लोग हैं, वो सेलेक्ट करने के लिए आए हैं। आपको बस हमेशा यही बात ध्यान में रखना है कि मैं यहां पर, मुझे वो एक टीचर की भांति देख रहे हैं, तो मुझे मेरे पे वो मर्सी करने नहीं आए हैं, अच्छे लोग हैं, उनको अपने जैसा एक टीचर चाहिए, तो हमें उस तरह से सोचना है। बॉडी लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार हम लोग इसी वजह से छटाते हैं, बता रहे हैं अच्छी बात, लेकिन ऐसे हाँ सर मैं बात कर रहे हैं तो कहते हैं कि अगर आप तीन सेकंड तक किसी से नजर मिला के बात करते हैं तो सामने वाले को पता चल जाता है कि कॉन्फिडेंट हैं आप। अभी नहीं कुछ आंख में आंख घुसा के ऐसे दिखा रहे हैं, नहीं, कॉन्फिडेंट दिखता है कि हाँ ठीक है, नजर में तीन सेकंड अगर आप नजर मिला दीजिए किसी से तो आपको अब ये नहीं कि पूरा ऐसे देख के ही बात कर रहे हैं, मतलब वो कॉन्फिडेंस दिखना चाहिए। अच्छा ऐसे ऐसे कर रहे हैं, ऐसे ऐसे कर रहे हैं, ऐसे ऐसे हाथ वाथ कर रहे हैं, ये सब नहीं करना है, तो वो कॉन्फिडेंस आपका दिखता है। अच्छा, कई बार ना आपको एक क्वेश्चन जो कई बार पूछा गया है, तीन चार कैंडिडेट ने मुझे बताया है, न्यूक्लियर फैमिली और ज्वाइंट फैमिली के बारे में क्वेश्चन आता है, क्योंकि यहां पर ये लोग आपको पूछेंगे कि आपकी पोस्टिंग हम कभी अंडमान में कर देंगे, कभी केरला में कर देंगे, आपको पूछेंगे कौन सी फैमिली बेटर है, क्योंकि आपको ये दूसरे जगह पोस्टिंग करेंगे। अब हम लोग नॉर्मली क्या बोलते हैं, ज्वाइंट फैमिली अच्छा है, सब मिलके रहते हैं, ये वो बोलते हैं, रहते हैं सब अकेले अकेले रेंट लेके, लेकिन बोलेंगे सब ये कि ज्वाइंट फैमिली अच्छा है। वहां पर आपको किसी एक के पक्ष में नहीं बोलना है, आपको बोलना है कि सर ज्वाइंट फैमिली का अपने फायदे हैं, वहां पर सब लोग मिलके रहते हैं, बच्चों का सोशल डेवलपमेंट बहुत होता है, लेकिन क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग होते हैं तो कई बार न्यूक्लियर फैमिली में पर्टिकुलर बच्चों पे ट्रीटमेंट ज्यादा अच्छे से होता है, उनकी मतलब पोषण या उनका चीजें पर ज्यादा फोकस हो पाता है, लेकिन दोनों के अपने अपने महत्व। क्योंकि अगर आप बोल दीजिएगा ज्वाइंट फैमिली अच्छा है तो बोलेगा आपका ट्रांसफर हम अंडमान कर देंगे, आपको तो न्यूक्लियर रहना पड़ेगा, फिर तो आपके लिए अच्छा नहीं है। तो वो चीज ध्यान रखना है आपको। और कभी भी इस तरह के बात में कि आपका ट्रांसफर यहाँ कर देंगे वहां कर देंगे, तो नहीं सर मुझे तो फैमिली है, आपके परिवार के बारे में जानना चाहूंगा, शादी हो गया, फैमिली कैसा है, क्यों कि कल को आपको ट्रांसफर में दिक्कत ना करे। भाई बाद में आप पैसा देके जैसे करके अपना ट्रांसफर रुकवा लीजिए, वो बात की बात है, ऐसे ही सब होता नहीं KVS में, मैं बोल रहा हूँ। लेकिन इंटरव्यू के टाइम पर आपको पूरा ध्यान रखना है कि आप हर चीजों के प्रति बहुत क्लियर कट हो। नहीं सर कहीं पर भी ट्रांसफर होगा कोई बात नहीं, तमिलनाडु ट्रांसफर कर देंगे कोई बात नहीं सर, लैंग्वेज नया सीखना मेरे लिए बहुत रोमांचक होगा, क्योंकि नई नई चीजें जानना, नए लोगों से मिलना, ये मेरा शौक भी है सर, और इसी वजह से मैं KVS ज्वाइन भी करना चाहता हूं या चाहती हूं, क्योंकि मुझे, मैं चाहता हूं कि मैं एक्सप्लोर करूं।
है ना। और कोई दिक्कत नहीं है सर, आजकल तो डिजिटल जमाना है, हर चीज की सुविधा रहती है, तो मैं, मैं, I will be very happy to explore everywhere. आप समझ रहे हैं? अब नहीं सर जरा दिक्कत तो हो ही जाता है लेकिन कर लेंगे, मैं नहीं, उस चीज को एक पॉजिटिव वे में दिखाना है। उसके बाद पूछते हैं कि आपको कई बार क्वेश्चन पूछते हैं, ऐसा एक स्टूडेंट ने मुझे बताया था कि आज के गवर्नमेंट स्कूल तो अच्छे कंडीशन में नहीं है। आपको कभी नहीं बोलना है कि नहीं है, आपको बोलना है कि सर मैं बहुत होपफुल हूँ आज हमारे एजुकेशन सिस्टम को लेकर, और काफी सारे नए नए प्लान्स आ रहे हैं, नए नए चेंजेस आ रहे हैं। कुछ प्लान्स जो जैसे एनईपी आया, नया एनसीएफ ड्राफ्ट हो रहा है, इन सब चीजों के बारे में जानकारी रखिएगा। और वहां पर जरूरी नहीं कि वो क्वेश्चन पूछे, एनईपी सबके बारे में तो आपको अपने से किसी चीज में इंक्लूड कर देना है, जैसे यहाँ पे इंक्लूड कर देंगे कि सर एनईपी में देखिए इतना अच्छा एजुकेशन सिस्टम जो है five plus three plus three plus four, इस पर वो खुद भी पूछ देते हैं एनईपी, तो फाइव क्या है, थ्री क्या है, थ्री क्या है, फोर क्या है। तो सर उसको लेकर मैं तो काफी होपफुल हूँ, काफी सुधार हो रहे हैं सर, ओवरनाइट तो हो नहीं सकता है, बट हाँ जो हमारा अप्रोच हो रहा है उसमें मुझे, मैं बहुत होपफुल हूँ इसको लेके। ये आपको ऐसे रहना है। उसके बाद देखिए गवर्नमेंट स्कूल तो आपको कभी नहीं बोलना, बोले हाँ सर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है, बट ये कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट हो रहा है। मस्ट नो अबाउट KVS, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ये मुझे शायद सबसे पहले ये पॉइंट लिखना चाहिए। आपको KVS के बारे में पता होना बहुत जरूरी है। आपको ये पता होना चाहिए कि KVS क्या है, कब बना, कितने इसके ब्रांचेज हैं। KVS के वेबसाइट पर जाइएगा तो अभी नए नए क्या क्या इनिशिएटिव्स हैं KVS के। अब इसमें क्या होगा, मान लो कोई बोलेगा कि आप KVS ही क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, एक बार वो खुद ही पूछ देते हैं KVS के बारे में, KVS ने ये नया इनिशिएटिव निकाला, इस पर बोलिए, आप जानिएगा ही नहीं। लेकिन कई बार आपको खुद ही बोल देना है, जैसे वो कुछ पूछ रहे हैं कि आप KVS ही क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप बोलते बोलते कुछ नए इनिशिएटिव पर लीजिए। जैसे देखिए सर अभी KVS ने ये इनिशिएटिव लिया है, तो this is really very great because इसमें हम बच्चों का बहुत बेटरमेंट कर पाएंगे, या बच्चों ऐसे है ना, रूरल बच्चों के लिए ये है वो है, या अपनी बात जो बोल रहे हैं, तो आपको KVS के बारे में एक एक चीज समझ के जानी है, कितने ब्रांचेज हैं, क्या है नया, क्या है, क्या क्या इसमें बेटरमेंट। तो आप फिर अगर आप बोलेगा कि हम जानते हैं तो बोलेगा क्या सुधार की आवश्यकता है, तो कभी नहीं बोलना है कि KVS में कोई नेगेटिविटी है। बोलेगा सर इंप्रूवमेंट तो होती ही रहती है। अगर आपको कुछ ऐसा इंटेलेक्चुअल लगेगा कि हाँ सर इसमें हम लोग और ज्यादा क्रिएटिव करने की सोचेंगे कुछ बच्चों के लिए, तो वो आप कर सकते हैं। तो ये हो गया दोस्तों। उसके साथ साथ कहते हैं बी इमोशनली न्यूट्रल। तो मैंने भी बोला ना कि उनको ऐसा तेल मार रहे हैं थोड़ा प्यार से, तो सर ऐसा हो गया ना सर इसलिए ऐसा हो गया, तो दुखी आत्मा को वहां पर वो सांत्वना देने नहीं आए, उनको चाहिए एक परफेक्ट टीचर। तो इमोशनली न्यूट्रल रहना है। कभी किसी चीज से बहुत जोश में आ गए, बहुत एटीट्यूड में आ गए, बहुत एकदम ये दिखाने लगे, किसी कोई चीज पता है तो एकदम ऐसे करके बताने लगे नहीं सर ऐसा ही, बहुत सहज रहना है। अपने घर में बड़े बुजुर्गों को देखिएगा जो बहुत नॉलेज है जिनके पास, बहुत सहज रहते हैं। न्यूट्रल रहना है। स्मार्ट टॉक, स्मार्ट टॉक करना बहुत जरूरी है। स्मार्ट टॉक किसको बोलते हैं? हम बात भी कर रहे हैं, हमारा नेचर भी सही दिख रहा है और हमें क्या नहीं बात करना है वो भी हम ध्यान रख रहे हैं, है ना। स्मार्ट टॉक इसी को बोलते हैं, शब्द का बोलने का। अच्छा, आपकी बात में कभी भी लोकल इन्फ्लुएंस ना हो। जैसे कि अगर मैं बिहार से हूँ, यूपी से हूँ, बंगाल से हूँ, उड़िया से हूँ, उड़ीसा से, या तो कई बार ना हिंदी भी अगर बोलते हैं या इंग्लिश भी बोलते हैं तो वो टोन रहता है। कोशिश करना है कि वो टोन ना रहे, क्योंकि आप जब बच्चे को पढ़ा रहे होते हैं तो वो आपको ध्यान रखना होता है कि आप एक न्यूट्रल, जैसे हिंदी बोल रहे हैं तो न्यूट्रल हिंदी बोल रहे हैं ना, ऐसा नहीं कि एक टोन है उसमें जो कि लगे कि ये यहाँ से वो वहां से है, का करवे, अरे का कर देंगे, तो वो चीज हमें ध्यान रखना है, न्यूट्रली हमें रहना। अच्छा, पर्सनैलिटी और एटीट्यूड बैलेंस, ये बहुत जरूरी है हमारा कि देखिए पर्सनैलिटी और एटीट्यूड क्या है, आपकी एटीट्यूड से आपकी पर्सनैलिटी लोग डिसाइड करते हैं उस टाइम पर, क्योंकि 20 मिनट का ही 30 मिनट का समय है, तो वही 20-30 मिनट 40 मिनट मैक्सिमम चलता है। तो आपकी पर्सनैलिटी से आपके एटीट्यूड का पता चल जाता है, मतलब आपकी एटीट्यूड से आपकी पर्सनैलिटी का पता चल जाता है। तो आपकी पर्सनैलिटी में हर चीज है, वैसे तो ऊपर से नीचे तक हर चीज, आपका जो जेस्चर है, आपका बात करने का तरीका, आपका हाथ वाथ जैसे कर, अच्छा हाथ वाथ भी पूरा पूरा ऐसे ऐसे हिला रहे नहीं, मतलब जितना जरूरी है उतना मूव कर रहे हैं और उतना कन्विंसिंग हो रहा है, बहुत ज्यादा ऐसे ऐसे नहीं करना। और एटीट्यूड में भी अपना जितना होना चाहिए, कॉन्फिडेंस दिखना चाहिए, एटीट्यूड नहीं दिखना, मतलब घमंड नहीं दिखना चाहिए, तो वो आपकी पर्सनैलिटी अच्छी ओवरऑल दिख के आनी चाहिए, है ना। अच्छा, लैंग्वेज और लोकेशन रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछेंगे, आपका ट्रांसफर कर दिया जाए जो मैंने बोला, और लैंग्वेज पर भी बोला उस लैंग्वेज को कैसे सीखेंगे आप, और उसके बाद लोकेशन पर भी ये सब जो मैंने अभी बात आपसे कर ही ली। सडन ट्रैक चेंज भी होता है कई बार, एकदम से बात करते करते आपको पूछ देगा तो आपको रिसेंट कौन सी मूवी पसंद थी, आपको कौन से एक्टर पसंद है, क्या आपने उसके लिए, मतलब कुछ ऐसा पूछ देंगे एकदम से। तो आपको ना मतलब ऑन the spot जो भी सहजता के साथ चीजें आ रही है उस पर उत्तर देना, और कुछ नहीं, नहीं सर मैं मूवी नहीं देखता, नहीं सर मैं देखता हूँ हर तरह की, कैसे गाने पसंद, मतलब कुछ भी ट्रैक चेंज कर देगा एकाएक, या एकदम से मान लीजिए आमने सामने कुछ हुआ तो बोल देगा ये देखिए तो यहाँ पर ये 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 क्या है, ये कैसे है, तो आप समझ रहे हैं बात हो रही है किसी टॉपिक पर, एकदम से ट्रैक चेंज कर दिया, तो उन चीजों को आपको ध्यान में रखना है। अब आपको पता है कि डेमो टीचिंग का भी एक बड़ा पोर्शन है। डेमो टीचिंग बेसिकली क्या होता है, यही चीज जो आपने थियोरेटिकली बताया कि रियल में आप कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, वो है डेमो टीचिंग। तो डेमो टीचिंग में सबसे पहले देखिए आपको ध्यान रखना है कि आपका जो जेस्चर पोस्चर, जैसे मैं खड़ा हूं यहां पर डेमो टीचिंग करने मैं पढ़ाने के लिए, तो मेरा जेस्चर पोस्चर ये मान लीजिए ब्लैक बोर्ड है, मेरा जेस्चर पोस्चर सामने बच्चे हैं तो ऐसा होना चाहिए कि मैं एक अच्छा डिसिप्लिन, कॉन्फिडेंट, एनर्जेटिक और बहुत होपफुल टीचर हूं। ये मेरी बात से, मेरे चेहरे से ये दिखना चाहिए, ठीक है। तो डेमो टीचिंग के लिए आपको कुछ भी आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड दिया जा सकता है, या तो आपको पोएम दे देंगे या बोल देंगे कि आप कोई मान लीजिए टीजीटी पीजीटी के लेके कोई एक सब्जेक्ट का दे देंगे, या पीआरटी में भी कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक का दे देंगे, ये पढ़ाइए। कई बार क्या होता है वो आपको ही बोलते हैं आप कोई एक टॉपिक पढ़ाइए, कौन सा पढ़ाएंगे आप बताइए। कई बार वो खुद टॉपिक दे देते हैं, हर तरह के मुझे फीडबैक आए। अब कई बार क्या होता है, मान लीजिए किसी चीज पे डिस्कस चल रहा है बड़ी देर से, तो उसी चीज पे वो पूछ देंगे, इसी को पढ़ाइए। दोस्तों interview कैसा होगा ये ऑन the spot पता चलेगा कि आपका एक ही टॉपिक पे लंबा डिस्कशन हो जाएगा या कई बार छोटे छोटे दस क्वेश्चन हो जाएंगे, ये सबके अलग अलग हुए। तो ये हो गया टॉपिक, वही मैंने बोला या तो वो देंगे या तो आप देंगे या तो डिस्कशन से निकलेगा। आपका पूरा टीचिंग एक्सपर्टीज चेक इसमें होता है कि आप टीचिंग में कितने माहिर हैं, है ना। नॉलेज की मैं बार बार बोल रहा हूं, नॉलेज चेक हो गया रिटर्न में, यहां पर आपका टीचिंग चेक होता है। मैंने बोला आपको बीस परसेंट ही उस टॉपिक के बारे में पता है, तो ही उस बीस परसेंट को आप कैसे डिलीवर करते हो वो यहां पर चेक होता है। अब जैसे मान लीजिए मुझे बोल दिया गया कि आप जो है ईवीएस में मान लीजिए एक पेड़ पौधे के बारे में पढ़ाइए, प्लांट्स। अब मैं शुरू कैसे करूंगा? अच्छा, बोर्ड पे जाने के बाद ध्यान रखिएगा कि बोर्ड पे अगर आप गए, बोर्ड पे अगर मान लीजिए इतना लिखा हुआ है तो ये नहीं कि इतने दूर में पढ़ाना शुरू कर दी। पहले डस्टर लेंगे और ध्यान से बोर्ड को मिटाएंगे। कई बार बोर्ड ना ऐसे ही रखा रहता है किसी एक टूल पे, तो ऐसे पकड़ के मिटाएंगे कि ज्यादा ढक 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 ना करें, पूरा बोर्ड को क्लीन करेंगे। ये एक टीचर का नेचर होता है। इधर डेट लिखेंगे और उसके बाद डिस्कस करना शुरू करेंगे। दोस्तों क्या आपने अपने विद्यालय में, अच्छा दोस्तों नहीं बच्चों, एक बात तो जैसे डेमो टीचिंग शुरू हो गया तो सामने वाला आपका विद्यार्थी है, ये ध्यान रखिएगा, वो सब लोग विद्यार्थी बैठे हैं, ये बहुत बार बार सर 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 मत बोलिएगा, ये दोस्तों भी नहीं बोलना। तो बच्चों आज हम लोग, या ये भी नहीं बोलेंगे कि आज हम लोग ये पढ़ने वाले हैं, शुरू कर ऐसे, मतलब देखिए उस टाइम पर जैसे आएगा वैसे आप करिएगा, लेकिन मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं बेस्ट क्या हो सकता है। अपने विद्यालय में क्या आप लोगों ने प्लांट्स देखे हैं, ट्रीज देखे हैं, किस साइड में? अपने विद्यालय में जब हम एंट्री करते हैं तो इस साइड में कौन से प्लांट्स हैं, इधर मैंगोज हैं या इधर ये हैं उधर वो हैं, छोटे प्लांट्स हैं, बड़ी ट्रीज हैं, तो ये यहां से शुरू करेंगे। तो आज हम लोग पढ़ेंगे प्लांट्स के बारे में और लिख दिया यहां पे प्लांट्स। अब उस पर हम डिस्कस करें तो ये जो अभी मान लीजिए खिड़की से वहां पे इंटरव्यू रूम में खिड़की से कुछ प्लांट देख, तो ये जो प्लांट्स हैं आप सब लोग बताओ कि ये किस चीज के प्लांट्स। अच्छा कई बार क्या होगा कि इंटरव्यूअर आपको एक बच्चे की तरह रिएक्ट करेंगे, यस मैम यस सर, कई बार नहीं करेंगे, लेकिन आपको ये मान के चलना है कि सामने वाले बच्चे हैं और वो रिएक्ट कर रहे हैं। तो बच्चों बताइए आप लोगों ने कौन कौन से प्लांट्स देखे हैं?
वेरी गुड, मतलब आपको मान के चलना है कि रिस्पॉन्ड आ गया, रिस्पॉन्स आ गया। तो उस तरह से आपको करना है। तो आपको यहाँ पर मैंने बोल दिया राइट डेट लिखिए, फिर बीच में बात करते करते जितना इंटरेस्टिंग बना के टॉपिक लिख सकते हैं। मैं आपको बस एग्जांपल बता रहा हूं, ओवरऑल यही ध्यान रखिएगा कि आपको उस मोमेंट पर उसको बहुत इंटरेस्टिंग बनाना है, जैसे भी आप कर सकें। पोएम बनाना है तो पोएम पहले चलिए हम लोग कुछ पोएम गाते हैं। अब उसके लिए कुछ एक एक वर्ड पर, जैसे भारी पोएम है तो एक एक वर्ड को सब लोग मिलके गाने लगे, उसके बाद उसको लिखेंगे या उसको और भी क्रिएटिव तरीके से करेंगे। जब आप पढ़ा देते हैं उसके बाद भी आपको बोलेंगे, तो अगर वो बोलेंगे कि चलिए डेमो टीचिंग खत्म हुआ, तो आपको बोर्ड क्लीन करके आना है। छोटी छोटी चीजें लेकिन हेल्पफुल है। अच्छा, आपका लुक और जेस्चर बहुत मैटर करते हैं। जैसे मैं पढ़ाता हूं तो मैं पूरा पूरी ऐसे नहीं पढ़ाऊंगा या पूरी पूरी ऐसे भी नहीं पढ़ाऊंगा। छोटे बच्चे हैं, मैं ज्यादातर बच्चों की तरफ देख के पढ़ाऊंगा, लेकिन आप देखिएगा हमेशा बोर्ड पर टीचर का एंगल हम लोग बोलते हैं 45 डिग्री का होता है। जब मैं लिख भी रहा हूं तो ऐसे नहीं लिखूं, ऐसे लिखूं, समझ रहे हैं, ऐसे लिखूं। मैं इधर भी देख रहा हूं, उधर भी देख रहा हूं, और बच्चों में भी सबको देख रहा हूं, इन्हीं एक ही को देख रहा हूं, ये भी ध्यान रखिएगा। चार इंटरव्यूअर है तो समझिएगा कि रो है पूरा, ये ऐसे कॉलम बना हुआ है ऐसे पूरा, तो सबको देख रहे हैं। तो आज हम लोग इसमें देख रहे हैं, ऐसे किया फिर, और जेस्चर भी पूरा ही नहीं कह सकते, तो हाँ कर दिया ऐसे, जी जी सर जी सर, नहीं, आप टीचर बन चुके हैं ना, तो टीचर की बात है, एटीट्यूड नहीं, लेकिन हाँ वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटीज के साथ टीचर कैसे पढ़ाता है वो ध्यान रखना है। उसके बाद आपका feel like you are in front of student, जो मैंने आपको बताया, talk to the people not yourself, ये बहुत अच्छा पॉइंट है। कई बार हम पढ़ा रहे होते हैं, खुद को ही पढ़ा रहे होते हैं, कैसे? तो यहाँ पर ये है, यहाँ पर आपका हो गया two plus three equal to four. आप किससे बात कर रहे हैं? खुद से ही कर रहे हैं ना, ऐसा नहीं करना। तो बच्चों यहां पर क्या है, टू, अब इसमें हमको क्या जोड़ना है, थ्री, मतलब आप you are outward, outward बात आप कर रहे हैं, इसमें जोड़ना है थ्री, तो बताओ वन टू, इधर वन टू थ्री कितना हुआ, फाइव, मतलब इस तरह से बात करना है। उसके बाद देखिए end demo teaching properly, last अगर होता है तो आप ये तो खुद ही बोल देंगे, बैठ जाते हैं, ओके, ओके डन, तो आप बोलिएगा। तो बच्चों आज की क्लास हमारी यहीं पे खत्म होती है, लेकिन कल और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ हम लोग बात करेंगे, कुछ आप लोगों के लिए मजेदार होने वाला है। तो thank you बच्चों। ऐसे, या अगर आपका ही खत्म हो गया तो आप खुद से ऐसे करके थोड़ा अच्छे से बोल के बंद करिएगा। और मान लीजिए जब पूरा पूरी इंटरव्यू आपका खत्म हो गया, तो पूरा पूरा इंटरव्यू खत्म होने के बाद बहुत लोग क्या करते हैं, सर मेरा इंटरव्यू कैसा रहा, सर मेरा हो जाएगा ना सिलेक्शन, सर ये क्या, सर वो क्या। इंटरव्यूअर से कुछ मत पूछिए, वहां पर ये सब चीज आप बाहर पूछ सकते हैं। इंटरव्यूअर आपको अगर बोले कि कुछ नहीं बोले तो आप जाते समय इतना जरूर बोल दीजिए कि सर मतलब thank you very much for giving this opportunity. वो भी ऐसा नहीं करोगे कि पूरा thank you very much sir for giving this opportunity for to me, it was a great, ऐसा लगना नहीं चाहिए कि चेपू हो रहा है। Sir thank you very much for this opportunity, I have learn a lot today. Sir आज मैंने आप लोगों के साथ बहुत कुछ सीखा, thank you sir. Interview selection ये सब के बारे में कोई बात नहीं आपको करनी। अगर वो बोले कि आपको कुछ पूछना है तो आप बोलिएगा कि नॉट, मतलब nothing such like that sir, और मुझे बहुत अच्छा लगा सर, और आप लोगों से मिलकर बहुत कुछ मैंने सीखा सर। तो ये बहुत अच्छी, बहुत ऐसा डिस्कशन होने लगे तो आप पूछ सकते हैं कि सर आ, मतलब आ, अगर आ, कुछ मेरे में अगर आपको लगता है इंप्रूवमेंट मैं कर सकता हूं तो प्लीज मुझे सजेस्ट करिए। वहां पे ये नहीं पूछना है कि मैं कैसा इंटरव्यू दिया सर, अगर anything which I can improve please sir tell me. तो यहां तक आप मैक्सिमम जा सकते हैं। फिर वो अपना बताएंगे जो भी बताएंगे करके आप ग्रीट करके जाते समय में भी कुर्सी के नहीं उठे कि धकेल दिए पीछे, नहीं, आराम से उठे, thank you sir, अपना फाइल लिए और जाके गेट खोले, और गेट के बगल में निकलते समय भी अगर वो लोग देख रहे हैं तो ऐसे थोड़ा सा रिगार्ड करके गेट क्लोज करके। तो ये भैया पूरा इंटरव्यू का चीज है जो मैंने अलग अलग बच्चों से लेकर आपको बताने की कोशिश की, तो अलग अलग तरह के क्वेश्चंस हो सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों के लिए सेशन हेल्पफुल रहा होगा। आगे और भी अगर आप लोगों को कुछ डाउट है तो आप कमेंट में लिखिए। अगर आप और भी कुछ चाहते हैं जिस पर मैं वीडियो बनाऊं तो रिसर्च करके मैं आप लोगों के सामने जरूर लेकर आऊंगा। बाकी ऑल the best आप सभी लोगों को, जिन लोगों के लिए भी आगे इंटरव्यू का कॉल आने वाला है। Thank you very much, bye bye.